Hello everyone, welcome back to Pulkit py. आज की इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कैसे हम लोग python की हेल्प से क्रिएट कर सकते हैं एक PIE CHART, वो भी सिर्फ पाँच लाइंस ऑफ कोड में। सो, बिना टाइम वेस्ट करे शुरू करते हैं आज की video. So guys, pie chart generate करने के लिए हम लोग को एक मॉड्यूल का यूज़ करना होगा और उस मॉड्यूल को हम लोग इंपोर्ट कर लेते हैं matplot matplotlib dot pyplot. ये python में एक प्री डिफाइंड मॉड्यूल है जो हम लोग यूज़ करेंगे और हम लोग इसको यूज़ करते हैं एस पी एल टी। और अब हम लोग एक डिक्शनरी सॉरी एक लिस्ट क्रिएट कर लेते हैं जो भी हमारे उसमें क्रेडेंशियल लगेगी, जो हम लोग डाटा पास करेंगे। इस चीज़ का याद रखना, जो भी आप लोग डाटा पास करेंगे वो आपका हंड्रेड से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। और उसके बाद हम लोग को उसमें लेबल भी चाहिए, तो हम लोग अगेन एक लिस्ट क्रिएट करते हैं और हम लोग को जिस जिस अकॉर्डिंग में जिस इंडेक्स में हम लोगों ने वैल्यू पास करी है उसी इंडेक्स में हम लोग को उसके नाम पास कर देने। लाइक थर्टी पे हम लोग दे देते हैं python और अगेन थर्टी पे हम लोग दे देते हैं C plus plus, next thirty पे ट्वेंटी पे हम लोग दे देते हैं जावा और जो हमारा नेक्स्ट ट्वेंटी है उस पर हम लोग दे देते हैं सी शार्प। उसके बाद हम लोग को P L T dot pie, क्योंकि हम लोग को जो पाई PIE CHART जनरेट करना है तो इसलिए हम लोग पाई फंक्शन का यूज़ करेंगे। और उसके बाद हम लोग लेते हैं labels, labels equals to L A and P L T dot show. इस फाइल को सेव करते हैं, एक बार हम लोग रन करके देखते हैं क्या हम लोग को इसमें आउटपुट मिलता है। तो अब हम लोग लिखते हैं Python Python Pulkit dot P Y, enter करते हो तो वेट हो, थोड़ा सा टाइम लेगा ये। और ये देखिए इसको हम थोड़ा छोटा कर देते हैं, ये हमारा एक PIE CHART इजीली जनरेट हो गया। आप लोग इसमें भी देख सकते हैं जो जो हम लोगों ने क्रेडेंशियल यूज़ किए थे वो सारे क्रेडेंशियल हमें इसमें ईजिली मिल गए। देखिए इसमें हम लोग Python Java C plus plus use किया था और वही सब हम लोग को उसमें मिल गया। तो इस तरह से आप लोग python की हेल्प से कोई भी PIE CHART जनरेट कर सकते हैं और इसमें आप लोग एडिट भी कर सकते हैं, कॉन्फ़िगर वगैरह कर सकते हैं, सेव कर सकते हैं, इसको जूम इन जूम आउट कर सकते हैं, मूव कर सकते हैं, होम पे जा सकते हैं, आप लोगों को कोई पोर्शन देखना है वो भी देख सकते हैं। तो ये वीडियो आप लोगों को कैसी लगी एक लाइक और कमेंट करके जरूर बताएं और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं मिलूंगा जल्दी आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए good bye, have a nice day, see you soon.